नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। खबर है bihar से, जहां पर Raj Sabha के उपचुनाव के लिए सुशील मोदी को BJP की तरफ से जो है वो उम्मीदवार बनाया गया है, यानी कि सुशील मोदी एनडीए के प्रत्याशी होंगे। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव की तरफ से भी तैयारी की गई है, उनकी तरफ से भी कुछ नामों पर चर्चा चल रही है। जिस तरीके से bihar विधानसभा के अध्यक्ष के लिए तेजस्वी यादव ने एक तरीके से दाव चला, उसी तरीके से तेजस्वी यादव Raj Sabha के इस सीट पर भी अपना दावा जो है वो पेश कर सकते हैं। लेकिन खबर यह है कि सुशील मोदी जो हैं वो bihar जो एनडीए है उसके प्रत्याशी होंगे। आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री रहे रामविलास पासवान के आकस्मिक निधन की वजह से ये सीट खाली हुई, जिसके बाद अब इस सीट पर उपचुनाव की नौबत आन पड़ी है। आपको बता दें कि सुशील मोदी Raj Sabha का को जो है उनका उम्मीदवार बनाया गया है उपचुनाव के लिए। ये जानकारी BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता संजय मयूख ने दी है। आपको बता दें कि पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान के आकस्मिक निधन की वजह से Raj Sabha की सीट खाली हो गई थी, जिस पर 14 दिसंबर को चुनाव होना है। Raj Sabha की सीट को लेकर 26 नवंबर को अधिसूचना जारी की गई है। 3 दिसंबर तक नामांकन पत्र दाखिल किए जाएंगे और 4 दिसंबर को नामांकन पत्रों की जांच की जाएगी। 7 दिसंबर तक नामांकन पत्रों की वापसी की अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। इसके बाद आवश्यकता हुई तो 14 दिसंबर को मतदान कराया जाएगा। मतदान कराने के लिए जो व्यवस्था होगी वो, वो ये होगा कि अगर सुशील मोदी के खिलाफ में कोई प्रत्याशी मैदान में खड़ा होता है तो मतदान होगा। मतदान के लिए 14 दिसंबर में के दिन सुबह 9 से शाम के 4 बजे तक का वक्त होगा और उसी दिन शाम 5 बजे से वोटों की गिनती की जाएगी और परिणाम जो है उसी दिन जारी हो जाएंगे। 16 दिसंबर तक Raj Sabha की एक सीट के लिए उपचुनाव की प्रक्रिया को पूरा कर लेना है। आपको बता दें कि इसी साल यानी साल 2020 में 8 अक्टूबर को केंद्रीय मंत्री रहे रामविलास पासवान का आकस्मिक निधन हो गया था, जिसकी वजह से ये सीट खाली हो गई। आपको बता दें कि इस सीट का कार्यकाल 2 अप्रैल 2024 तक का है। bihar में लोकसभा के जब चुनाव संपन्न हुए उसके बाद रामविलास पासवान जो कि हाजीपुर से आ, सांसद थे, उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा स्वास्थ्य के कारणों से, तो लोजपा को 6 सीटें मिली थी, जबकि Raj Sabha की एक सीट का भी वादा किया गया था। जब bihar में Raj Sabha की सीट के लिए उपचुनाव हुए तो रामविलास पासवान को bihar से भेजा गया, लेकिन विधानसभा चुनाव के बीच में जिस तरीके की तलखियां दिखी चिराग पासवान और नीतीश कुमार के बीच में, तो इसी तो तय हो गया था कि चिराग पासवान के अब खाते में ये Raj Sabha की सीट तो नहीं जाने वाली है। चिराग पासवान एनडीए का हिस्सा होंगे भी या नहीं, इस पर भी संशय बना हुआ है। इन तमाम चीज़ों के बीच में BJP ने एक तरीके से कहिए कि सुशील मोदी को प्रत्याशी बना दिया है, उम्मीदवार बनाया गया है और अब सुशील मोदी जो है एनडीए के साझा उम्मीदवार होंगे Raj Sabha के उपचुनाव के लिए। और लगभग ये माना जा रहा है, जो कि संख्या बल है उसके हिसाब से, कि सुशील मोदी bihar से इस Raj Sabha सीट से केंद्र में जाएंगे। और जो जानकारी है कि सुशील मोदी को आने वाले वक्त में बड़ी जिम्मेवारी भी केंद्र सरकार में मिल सकती है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।